Seven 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 Charlie ये एक ड्रामा कॉमेडी फिल्म है। ये कहानी है कलयुग के धर्मराज की। ये कहानी एक डॉग charlie और एक लोनली अग्रेसिव आदमी धर्मा के जर्नी और उसके बॉन्ड को दिखाता है। ये डायरेक्टर साहब ने बहुत ही खूबसूरती के साथ हम लोग को दिखाया। धर्मा एक ऐसा आदमी रहता है जिसमें इमोशंस बिल्कुल नहीं रहते, वो सोशल लाइफ से बिल्कुल कनेक्टेड नहीं रहता है। जो अपने काम पे जाता है आता है, दो इडली, सिगरेट, एक ठंडी बियर की बोतल, उसकी लाइफ यही फिट्टूस है और यही उसके जीवन में रिपीट मोड पर हमेशा चलते रहते हैं। बट एक दिन उसके लाइफ में एक डॉग, एक्चुअली फीमेल डॉग की एंट्री होती है, लेकिन धर्मा उसको भी लात मार के निकाल देता है, लेकिन वो डॉग उसका पीछा कभी नहीं छोड़ता। इस मूवी के फर्स्ट हाफ में आप यही देखोगे कि धर्मा उसको अपने घर लाता है और धर्मा की लाइफ पूरी चेंज हो जाती है और उस डॉग का नाम charlie पड़ता है। वो डॉग कैसे रे ऑफ होप बन के धर्मा की लाइफ में आती है। वही सेकेंड हाफ में उस डॉग के लिए आप लोग को एक इमोशनल बात पता चलेगी और आप लोग देखोगे कि कहाँ वो जय वीरू की जोड़ी निकल पड़ती है और क्यों जाती है। ये तो आपको मूवी देख के ही पता चलेगी। लेकिन हाँ, ये मूवी अंत तक आपको इमोशनली बांध के रखेगी खुद से। आप कितनी बार रोओगे ये गिन भी नहीं पाओगे। ये बात तो पक्की रही कि ये एक एवरग्रीन मूवी होने वाली है जिसके इमोशंस आज जितने कनेक्ट करेंगे आपको उतने ही बीस पच्चीस साल बाद भी। इस मूवी में जितनी अच्छी एक्टिंग रक्षित और उस प्यारे क्यूट डॉगी ने की है, उतने ही इस मूवी के गाने भी अच्छे हैं। आप लोग को ये मूवी एक बार तो जरूर ही देखनी चाहिए।